अस्सलाम वालेकुम एट्थ क्लास। आज आप लोगों ने चैप्टर नंबर टेन का टेन पॉइंट फोर क्वेश्चन करना है कि अगर हम इमेज को डिफरेंट पोजीशंस पर रखते हैं तो अगर हम ऑब्जेक्ट को डिफरेंट पोजीशंस पर रखते हैं तो इमेज किस कहाँ बनता है। तो स्टार्ट करते हैं image formation using a lens by ray diagram. To find the position and nature of the image of an object by ray diagram method, follow the following steps. Draw the position of the object, lens focal length on the principal axis. आपको पता है ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक है। इसके ऊपर आप लोगों ने क्या ड्रॉ करना है, एक लेंस बनाना है, उसके बाद फोकल एफ फोकल लेंथ बनानी है और टू एफ फोकल लेंथ बनानी है। अच्छा, draw the two any rays of the three from the top of the object. In case of convex lens the point at which these rays cross each other after refraction is the top of the image. अब दो रेज पास आउट होंगी इस लेंस में से और दूसरी साइड पर जहाँ पर जाकर इंटरसेक्ट करेंगे वहाँ पर इमेज बन जाएगा। सबसे पहला पॉइंट देखते हैं हम, when the object is placed beyond, when the object is placed, when the object is placed beyond two F, two F से डिफरेंस, सबसे पहले आपने ये ड्रॉ करनी है लाइन, प्रिंसिपल एक्सिस जिसे हम कहते हैं। उसके बाद आपने बनाना है कन्वेक्स लेंस। कन्वेक्स लेंस आपको पता है कन्वर्जिंग लेंस होता है जो कि लाइट एनर्जी, लाइट्स को इकट्ठा करता है, ठीक है। तो आप देख रहे हैं आप ये उस, उसके बाद आपने ऑप्टिकल सेंटर बनाना है, उसके उस वहाँ से टू एफ, एफ का डिस्टेंस रखना है टू सेंटीमीटर, फिर उसके बाद टू एफ का डिस्टेंस भी रखना है टू सेंटीमीटर, दोनों साइड्स पर इस तरह करना है। उसके बाद आपने एक साइड पर ऑब्जेक्ट प्लेस किया, किस पॉइंट पर किया, वो कह रहे हैं beyond two F, two F से फासले पर यहाँ पर आपने इमेज रखा है। अब इस इमेज में से दो रेज गुजरनी है, एक रेज ये देख रहे हैं आप ऊपर से जाकर फोकल लेंथ से पास आउट हो रही है, दूसरी ऑप्टिकल सेंटर से जा रही है, और दूसरी साइड पर जहाँ पर जाकर ये इंटरसेक्ट करेगी उसे हम कहते हैं कि यहाँ पर इमेज बनेगा। अब ये इमेज किस तरह का बना ये देखें आप, ये image is real inverted and smaller in size. ये देख रहे हैं आप, ये ऑब्जेक्ट जो है ये सीधा है, इधर इमेज कैसा उल्टा बना हुआ है, इन्वर्टेड है और स्मॉल है, ऑब्जेक्ट से स्मॉल इमेज बना है और इन और रियल है, रियल इमेज होगा, ठीक है। अब वो कह रहे हैं कि when image is at two F, अगर object is at two F, अगर अब उन्होंने ऑब्जेक्ट को कहाँ पर रखा है टू एफ, टू एफ पर, the image is also formed at two F, तो दूसरी साइड पर इमेज किधर बनेगा, दूसरी साइड पर इमेज भी टू एफ पर ही बनेगा, ठीक है। एक अब देख रहे हैं आप रेज गुजर रही है, फिर दोबारा एफ फोकल लेंथ से, दूसरी ऑप्टिकल सेंटर से, और टू एफ पर हमने ऑब्जेक्ट रखा है, दूसरी साइड पर टू एफ पर ही जाकर इमेज बना है। और इमेज किस तरह होगा, the image is real inverted and equal in in size to the object. आप देख रहे हैं इन्वर्टेड है ऑब्जेक्ट से इमेज, रियल होगा, और ये देखें ये उतने ही साइज़ का है जितने इमेज उसी साइज़ का है जिस साइज़ का ऑब्जेक्ट है। अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट पॉइंट सी है, when the object is between F and two F the image is the image of the object is formed beyond two F on the other side. अब वो कह रहे हैं अगर ऑब्जेक्ट को हमने एफ और टू एफ के दरमियान में रखा है रेज पास आउट हुई हैं। फ्रॉम कन्वेक्स लेंस से रिफ्रैक्ट होने के बाद कहाँ इमेज बना है? Beyond the two F two F से काफ़ी पीछे जाकर इमेज बना है। अब इमेज किस तरह का होगा? Image is real inverted and larger in size of than the object. Image कैसा है? रियल है, इन्वर्टेड है और ऑब्जेक्ट से साइज में बड़ा है, ठीक है। इसी तरह अब वो नेक्स्ट नेक्स्ट उन्होंने क्या पॉइंट कहा है? When when object is at F, when अगर ऑब्जेक्ट को हम एफ पर रख दें फोकल लेंथ पर, the image of the object formed at infinity, तो इमेज कहाँ बनेगा? इन्फिनिटी। इन्फिनिटी कहते हैं किसी लामहदूद पॉइंट पर, ठीक है। It can not be shown in diagram, जो कि डायग्राम में उन्होंने शो भी नहीं किया हुआ। Rays become parallel after refraction, क्योंकि रेज देखें आप ये रिफ्रैक्ट होने के बाद पैरेलल हो गई हैं, ये बिल्कुल सीधी जा रही हैं, यहाँ से भी बिल्कुल सीधी जा रही हैं, किसी भी पॉइंट पर इंटरसेक्ट नहीं कर रही हैं, इसलिए वो नहीं बता सकता कि इमेज कहाँ पर बनेगा, किसी इन्फिनिटी पॉइंट पर। इन्फिनिटी कहते हैं कि लामहदूद point. Fourth point E point है, when the object is between O and F, rays after refraction diverge out and do not actually meet on the other other side of the ray. अब वो कह रहे हैं अगर जो ऑब्जेक्ट हम प्लेस कर दें ऑप्टिकल सेंटर और एफ के दरमियान, इनके बहुत करीब रखा हुआ है आपके ऑब्जेक्ट, ठीक है, तो क्या होगा कि जो रेज पास आउट होंगी वो भी कहीं पर मिल ही नहीं रही आगे जाकर, ठीक है, डाइवर्ज हो गई हैं। जबकि कन्वेक्स लेंस का काम क्या होता है? कन्वर्ज करना होता है रेजेस को, कन्वर्ज करके एक पॉइंट पर इमेज बनाता है। तो अब हम इन्होंने क्या किया, पीछे को देखें रेज ड्रॉ किए हैं, ठीक है, बैक साइड पर दोनों से जहाँ से रेज आ रही थी बैक साइड पर ड्रॉ किए हैं, तो इधर इमेज जाकर बना है। अब ये इमेज कैसा होगा? इमेज होगा a virtual image will be formed at the point where the rays meet when extended backward. Rays को जब हमने पीछे की तरफ बैकवर्ड एक्सटेंड किया है तो इमेज बना है पीछे जाकर, जो कि वर्चुअल होगा, यानी कि असल इमेज नहीं होगा ये। When extended backward the rays appear to come from the image will be magnified and erect. और इमेज कैसा होगा? मैग्नीफाइड है, बड़ा इमेज है और इरेक्ट, सीधा, बड़ा और back backward side, back side पर जाकर बनेगा। अगर हम ऑब्जेक्ट को अपने बहुत लेंस के दर के बहुत करीब प्लेस करें, फोकल लेंथ के और ऑप्टिकल सेंटर के दरमियान में हो और वो लेंस के बहुत करीब हो, तो इमेज बड़ा बनता है, बहुत ऑब्जेक्ट से बहुत ज़्यादा बड़ा बनता है, वर्चुअल बनेगा, ठीक है, और बैकवर्ड जाकर बनेगा। Thank.